हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish disha satya ki raah।
नमस्ते, श्री कृष्णा, जय जय श्री राधे। देख रहे हैं jyotish disha स्पेशल मेरे यानी अपने दोस्त santosh santoshi के साथ, और आज बहुत प्रतीक्षित विषय लेकर के हम आए हैं। बहुत दिनों से सोचा जा रहा था कि एक ऐसा विषय लेके आया जाए जो मैं हमेशा बोलता तो हूं आप लोगों से, लेकिन इसके पीछे की मूल चीजों पर हमने नहीं बताया। हमने कहा है कि हमारा उपाय, हमारे प्रयोग तब कारगर ज्यादा होंगे जब आप पूरी तरह से सात्विक रहेंगे। देखिए इसके पीछे का कारण क्या है। तीन प्रकार की शक्तियां हैं, तीन प्रकार के गुण हैं पृथ्वी पे, सत रज तम। सात्विक गुण प्रकृति का गुण माना गया, सबसे शुभ सकारात्मक गुण माना गया है, देवत्व का गुण माना गया जो सत्य है, जो शुभ है, सात्विकता, सात्विक गुण। रज राजसिक गुण, राजसिक गुण में मदिरा आदि प्रवेश हो जाता है और तामसिक गुणों में पूरी तरह से नकारात्मकता आती है, मांस भी आ जाता है, मदिरा तो आता ही आता है, राक्षसत्व तो आता है, अज्ञानता आती है। तो सत रज तम तीन प्रकार के गुण है। तम माने अंधकार होता है, जो कि अंधकार के साथ जुड़ा हुआ होता है। पहली चीज, अगर आप नॉनवेज खाते हैं, अगर आप मांस भक्षण करते हैं, तो किस प्रकार से ये आपके भाग्य को क्षरित करता है, हम उस पर आज चर्चा कर रहे हैं। हर किसी के साथ ये जुड़ा है। बहुत लोग इसमें बहुत सारे तर्क कुतर्क सुतर्क सब कुछ देते रहते हैं। आप समझिए कि आपको नॉनवेज क्यों नहीं खाना चाहिए। आप समझिए आज इसको। ऐसा नहीं कि हम हिंदू हैं, हम शुद्ध ब्राह्मण हैं। शुद्ध शब्द इसलिए ला रहा हूं क्यों, क्योंकि मैं वेद पाठी भी हूं और यज्ञोपवीत भी हमने धारण किया हुआ है ग्यारह वर्ष की अवस्था से ही। इस वजह से हम नहीं बता रहे, अपितु हम इस वजह से बता रहे हैं कि नॉनवेज किस प्रकार से हमारे भाग्य को प्रभावित करता है, किस प्रकार से हम नॉनवेज खा करके अपने पांव पे कुल्हाड़ी मारते हैं, किस प्रकार से हम अपने अंश को खंडित कर देते हैं, ये जानना बहुत जरूरी है। कुतर्क इसमें क्या होता है कि फलाने तो खाते हैं लेकिन वो तो कहां से कहां पहुंच गए, आएंगे उस पर भी आएंगे कि वो खाते हैं वो तो बहुत फल फूल रहे हैं, बहुत आगे बढ़ रहे हैं, आएंगे इस पे भी आएंगे। समझिए, पहले समझिए, प्रकृति को शुद्धता पसंद है और मांस अशुद्ध माना जाता है, अशुभ माना जाता है। किसी भी धार्मिक स्थान पर आप मांस के साथ प्रवेश क्या कर सकते हैं? नहीं। किसी भी, किसी भी धर्म के, संभवतः हमारे ख्याल से अन्य धर्मों में भी मांस के साथ आप धार्मिक स्थान पर नहीं जा सकते हैं। एक शुद्धता वहां पर भी चाहिए, पवित्रता चाहिए, जो कि मांस पवित्र नहीं माना जाता।
इसका मतलब वह अपवित्र है। हिंदू माइथोलॉजी के भी हिसाब से देखा जाए तो हिंदुओं में भी कुछ दिनों पर लोग मांस नहीं खाते, जैसे मंगलवार नहीं खाते, रविवार नहीं खाते, वीरवार नहीं खाते, अर्थात थर्सडे नहीं खाते हैं। तो भैया क्यों नहीं खाते हैं? शायद उन देवताओं को आप बहुत ज्यादा सात्विक मानते होंगे, या उन देवताओं से आप डरते होंगे, या हो सकता है कि ये आप सुनते आए हैं, ये आप समझते आए हैं, तो उस दिन नहीं खाया जाता है। आप नवरात्रों में नहीं खाते हैं, आप सावन में नहीं खाते हैं, क्यों? आप श्राद्धों में नहीं खाते हैं, क्यों? बाकी दिन अशुभ हैं, वो बहुत अच्छा दिन आ गया है, बाकी दिन आप नहीं जिएंगे, बाकी दिन आप सांस नहीं लेंगे, बाकी दिन आप भोजन तो कर ही रहे हैं। तो इसका मतलब यह है कि आप भी कॉन्शियसली उस चीज को अशुद्ध और अपवित्र मानते हैं। आपको पता है कि उन दिनों पर खाने पर अहित या फिर अशुभता कुछ हो सकती है, या फिर आप डरते हैं उन देवताओं से, या फिर आपको बड़ों ने मना किया है तो चलो बड़े मना करते हैं, नहीं घर में बनता है तो हम भी नहीं खाएंगे। इतनी पॉसिबिलिटीज हैं खास दिनों पर नॉनवेज ना खाने वालों की। आते हैं हम इसके दूसरे दूसरे पक्ष पर। मांस भक्षण किसी जीव की हत्या है, आप माने ना माने, लेकिन एन केन प्रकारेण एक जीव तो आपने खत्म किया, तो प्रकृति उसको जस्टिफाई कैसे करे, प्रकृति उसको पॉजिटिव कैसे माने, प्रकृति उसको पॉजिटिव कैसे समझे, ये आपको बताना होगा। अपने आप को बता लीजिए, हम तो खैर सब जानते हैं, हमें ये बताने की आवश्यकता नहीं है। वो जायज कैसे ठहराया जाए, उसी सूत्र के अंतर्गत फिर आपकी हत्या करके क्यों ना खाया जाए? क्वेश्चन। आप बोल लेते हैं आपकी इंद्रियां सलामत हैं, आप सबसे रिच योनि में हैं, मानव योनि में हैं, तो आप क्या मतलब सब कुछ कर सकते हैं? क्या मतलब आप सब कुछ कर सकते हैं क्या? I don't think so. तो आप उस जीव की हत्या के एक बहुत बड़े कारण बने, बहुत बड़े कारण बने, और इसके कारण आपके पुण्य बल में से, आपके शुभ सौभाग्य में से कुछ अंश कट जाएगा। क्यों ना कटे? यस, अंडा खाने से भी कटेगा, अब फिर मैं यहां पर रिपीट करूंगा उस तर्क को जो आप लोग अक्सर हमसे दे देते हैं कि कुतर्क, तर्क नहीं कुतर्क, कि गाय का दूध भी मांसाहार है। ऐसे लोग एक बार जा करके अपना मुंह गंगा जल से धुल करके और शीशे में अपना चेहरा देख लें, या सामने आ जाएं, दो चार झापड़ खा लें हमसे, प्यार वाला <laughs> प्यार वाला, ऐसे नहीं, आप माई बाप हो यार हमारे, <laughs> हम कैसे मोहब्बत में कह रहा हूं। तो ये सब तर्क कुतर्क मत दीजिएगा। इंक्लूडिंग एग अर्थात अंडा, आपके लिए यह किसी भी तरह से सकारात्मक नहीं है। प्रैक्टिकली साइंटिफिकली अगर आपको देखना है तो तीन दिन लगातार आप नॉनवेज खाइए इंक्लूडिंग अंडा, और तीन दिन भयानक सात्विक खाइए, साग सब्जी छाछ, जौ की रोटी, अरहर की दाल, उबली हुई सब्जियां, पालक वगैरह की, और चारों दिन के पूरे दिन के प्राप्ति और नुकसान, हानि लाभ को लिखिएगा। चार चार दिन आप करके देखिएगा। पहले नॉनवेज, ये नॉनवेज खाने वालों के लिए, जो शाकाहारी हैं उनको तो हमारा प्रणाम है। तो नॉनवेज खाने से हमारे भाग्य का कुछ अंश कट जाता है, ये डिपेंड करता है कितना अंश कटता है। अब हमें ये मालूम तो है नहीं कि हमारे भाग्य में प्रकृति ने कितना कुछ लिखा है, हम कितने भाग्यशाली हैं ये हमें नहीं पता है। तो पता चला कि हम अपने भाग्य को शून्य कर डालें और एक सीमा तक आने के बाद फिर हमारे साथ सब कुछ बुरा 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 होने लग जाए और हम कुछ भी कर लें, अब हमारा संचित कुछ बचा नहीं है, अब हमारे पास कुछ भी इकट्ठा नहीं है जो हमारे लिए हमारे गाढ़े वक्त में काम आए। आप इसको यूं ही समझिएगा कि जैसे आपने गाढ़े वक्त के लिए कुछ जमा पूंजी अपनी बचा करके रखी है और उसमें से खर्च नहीं कर रहे हैं, तो हमारे पाप कर्मों से हमारा भाग्य क्षरित होता है, खंडित होता है। जैसे मान लीजिए हमारे पास सौ रुपए हैं और आज हमने किसी एक बुजुर्ग को गाली दे दिया या अंडा खा लिया या एक बाइट चिकन मटन कुछ और खा लिया, तो हमारे सौ रुपए में से पांच रुपया आज कट गया, अब पंचानवे बचा। हम खाते जाएं काटते जाएं खाते जाएं काटते जाएं और नतीजा ये निकला कि एक दिन हमारा जो भंडार था वो शून्य हुआ और शून्य से फिर खाए जा रहे हैं तो माइनस में जा रहा है। अब हमारे कुंडली में, हमारे भाग्य में सौ साल जीने का योग था, इसलिए अब हम जिएंगे जिएंगे, लेकिन अब हमारा चूंकि माइनस में मार्क चला गया है तो अब हमें अभाव में जीना पड़ेगा। तो हमें कहीं बेटा हमको धक्का मार देगा, तो कहीं पत्नी हमारे हमारी पत्नी किसी के साथ भाग जाएगी, तो कहीं पिता किसी और के साथ चले जाएंगे। तो मतलब प्रकृति आपको जहां से कोच सकती है, कोचना शब्द ये उत्तर भारत में बहुत प्रचलित है हमारे अवध क्षेत्र में, मतलब पिन चुभोना, कोचना। प्रकृति जहां जहां से कोच सकती है आपको कोचेगी, आपको दुख देती जाएगी।
तुलना, आप तुलना करते हैं कि फलाने खा रहे हैं लेकिन फलाने के पास मर्सिडीज और जेट प्लेन है। यस यस they can have. आपको क्या पता उनके भाग्य में कितना पैसा है, उनका भाग्य कितना प्रबल है। How can you जज? How can cut उनका भी रहा है, जा उनका भी रहा है। आपके पास सौ था, उनके पास सौ करोड़ है, तो जी लेंगे आराम से, एंजॉय करेंगे। जो भाग्य बच जाएगा वो उनके वंशज भी जिएंगे। ये भी मैं बताऊं, उनके पास सौ करोड़ था, उन्होंने नब्बे करोड़ जी लिया, तो जो दस करोड़ बचा है वो दस करोड़ उनके वंशज जिएंगे। वो अंश जो लेके आए हैं उनका ब्लड उनको पाएगा। ठीक उसी तरह से कि अगर हमारे पास सौ रुपया था, नब्बे हम खर्च कर गए, हम मर गए, तो दस हमारे बच्चों को नहीं मिलेगा? ऑब्वियसली मिलेगा। सिंपल, वेरी ट्रू, बहुत सीधा सा तर्क है। तो ये तर्क कुतर्क मत दीजिएगा कि कोई खा करके बहुत पनप रहा है, बहुत फल फूल रहा है, वस्तुतः उसका भी कट रहा है, आपके पास कम था इसलिए आपको पता चलने लग जाएगा। उनके पास बहुत ज्यादा होगा तो उनको दो तीन पीढ़ी के बाद पता चलेगा, पता उनको भी चलेगा। नॉनवेज खाने से हमारा पुण्य खंडित होता है, पुण्य हमारा क्षरित होता है, ये सत्य है, इसको हमने प्रमाणिकता के साथ देखा है। आप लोग चार चार दिन का एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, ट्रायल कर सकते हैं, आपको रिजल्ट पता चलेगा। और जब रिजल्ट पता चलेगा तो आपको पता चलेगा कि आपने कितना लॉस उठा लिया है, कितना लॉस आपने उठा लिया है नॉनवेज खा करके। जीभ का स्वाद है। कुछ लोग कहते हैं कि डॉक्टर रिकमेंड करते हैं, आए मेरे सामने डॉक्टर साहब लोग, कौन सा ऐसा पौष्टिक आहार है जो उसी में मिल सकता है, बाकी शाकाहार में नहीं मिल सकता है? हर प्रकार से कितनी विदेशी विश्वविद्यालय भी इस पर शोध पर खरे उतरे हैं कि शाकाहारी जीवन ज्यादा आसान होता है, ज्यादा हंसमुख बीतता है, ज्यादा स्वस्थ बीतता है। आप गूगल कर सकते हैं, आप सर्च कर सकते हैं, आप विदेशी डॉक्टर से पूछ सकते हैं, आप विदेशी डॉक्टर से पूछ भी सकते हैं, जिस पर आपको ट्रस्ट हो आप पूछिएगा। इस पे तमाम शोध हो चुके हैं और शोध भली भांति संपूर्ण हो चुके हैं। ऋषि महात्मा सब डेढ़ डेढ़ दो दो सौ तीन तीन सौ साल तक जीते थे, यही सब कारण होता था। शुद्ध शाकाहारी। अभी मैं देख रहा था एक बार, अभी एक शोध हुआ था इस पे जो है नेट पे मैं कहीं पाया था कि ये पाकिस्तान अफगानिस्तान के आसपास में कोई जंगली जाति है, वो लोग महाशाकाहार पे रहते हैं, महाशुद्ध रहते हैं, एक खास प्रकार का खमीर कुछ होता है उसको खाते रहते हैं और वो अस्सी साल में भी एक्टिव रहते हैं। वहाँ पे औसत आयु जो एवरेज एज है वो 120 या 130 साल की है और वहाँ पे स्त्रियां 70-70 साल में माँ बनने की क्षमता रखती हैं और पुरुष 80-90 साल तक वो पिता बनने की क्षमता रखते हैं।
शुद्ध शाकाहारी, नो नॉन वेज। तो आप इस पे इस पे इस पे शोध कर सकते हैं। मेरे ज्योतिष शास्त्र में और मेरे प्रयोगों में अगर कोई नॉनवेज खा करके प्रयोग करता है तो प्रयोग लाभ नहीं देगा, नहीं देगा, नहीं देगा। बहुत बड़ी शर्त है। आप कब तक छोड़ें? हम जिंदगी भर छोड़ने की बात करते हैं, ये नहीं कि आप 10 साल तक उपाय कर रहे हैं तो 10 साल तक नॉनवेज छोड़ दीजिए। लेकिन इतना जरूर हम प्रॉमिस करते हैं कि अगर नॉनवेज छोड़ते हैं आप तो छोड़ने के बाद जो उपलब्धियां होंगी, जो आप अचीव करेंगे, उससे आप चौंक जाएंगे और फिर जिंदगी भर के लिए नॉनवेज छोड़ देंगे। आप झाड़ू लगा रहे हैं लेकिन पीछे से आप कूड़ा करकट डालते जाएं तो झाड़ू लगाने का कोई औचित्य है नहीं। तो झाड़ू लगाना अनिवार्य नहीं है, परहेज करना, कूड़ा रोकना ही अनिवार्य है, अर्थात नॉनवेज रोकना अनिवार्य है। उपाय करें या ना करें, बिल्कुल भी नॉनवेज स्ट्रिक्टली बिल्कुल रोकता हूं मैं। महासात्विक खाइए, साग सब्जियों का सेवन करिए, नीम की पत्ती का सेवन करिए, तुलसी की पत्ती का सेवन करिए, बेलपत्र का सेवन करिए। इससे आपके अंदर की सकारात्मक ऊर्जा जागृत होगी, आपका भाग्य क्षरित नहीं होगा, आपका भाग्य बैलेंस आपका मेंटेन रहेगा, आप सुखी रहेंगे, आपकी आने वाली पीढ़ियां सुखी रहेंगी, हमारा भारतवर्ष सुखी रहेगा, हम सुदृढ़ होंगे, सब कुछ होता चला जाएगा। तो हम उम्मीद करते हैं, महाराष्ट्र में चूंकि हम थे तो महाराष्ट्र में नब्बे नब्बे पंचानवे प्रतिशत लोग जो आए सब नॉनवेज खाने वाले आए, लेकिन हमने सबको वचन दिया है, सबने हमको वचन दिया कि वो अब नॉनवेज नहीं खाएंगे। बच्चे भी हमको प्रॉमिस कर रहे हैं। तो आज हम आप लोगों से भी प्रॉमिस लेना चाहते हैं कि आप नॉनवेज कभी नहीं छुएंगे, शुद्ध खाना खाएंगे, सात्विक आहार ग्रहण करेंगे, बड़ों का आशीर्वाद लेंगे, हंसते मुस्कुराते खिलखिलाते रहेंगे। और बहुत बहुत शुक्रिया आप लोग का इतना हमें स्नेह देने के लिए। फिलहाल के लिए बहुत धन्यवाद। उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक तो आप लोग ये वीडियो पहुंचाएंगे। और इस वीडियो को पहुंचाने के बाद आप सब प्रॉमिस कर लेंगे कि कभी भी आप लोगों के द्वारा नॉनवेज नहीं खाया जाएगा। बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। हमें अनुमति दीजिए, खुश रहिए, प्रसन्न रहिए। मिलते हैं काठमांडू में। नमस्ते। हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।
आचार्य संतोषी जी के आगामी कार्यक्रम इस प्रकार है।
अधिक जानकारी व अपॉइंटमेंट के लिए संपर्क करें double nine one zero two nine one eight five zero और double nine double nine zero two four zero double nine.